वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is a part of study for civil services. दोस्तों, उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर देख रहे हैं, पूरे एक साल का करंट अफेयर इसकी सीरीज चल रही है। वन लाइनर स्टार्ट किए थे हमने, जिसको आज हम कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद हम कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें देखेंगे उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर से संबंधित। तो यहाँ पर हमने देखा था, लास्ट हमने पढ़ा था कि मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जा रही है और एम्स भी स्थापित किए जा रहे हैं। अब उसके आगे देखते हैं, गोरखपुर में एक आयुष विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा, आयुष यूनिवर्सिटी गोरखपुर में बनेगी। और इसके साथ ही दिसंबर 2021 में आयुर्वेदिक संस्थान का शिलान्यास किया गया था। कहाँ पर? अयोध्या में किया गया था। ठीक है, तो दोनों फैक्ट याद रखने हैं। अयोध्या में आयुर्वेदिक संस्थान बन रहा है और आयुष विश्वविद्यालय कहाँ पर? गोरखपुर में बन रहा है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश नगर विमानन प्रोत्साहन नीति 2017 आई थी और इसमें रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के साथ साथ जो उड़ानें हैं उनके लिए प्रोत्साहन प्रदान की जाने की व्यवस्था की गई थी। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में जितने भी गांव हैं, गांव को जो सड़कें बनेंगी बाबूजी कल्याण सिंह ग्राम उन्नति योजना के अंतर्गत, उन सभी पर सोलर स्ट्रीट लाइट लगाई जाएगी। ठीक है, अगला तथ्य दिया गया है उत्तर प्रदेश वेयर हाउसिंग और लॉजिस्टिक नीति 2018 से संबंधित। इसमें बताया गया कि जो लॉजिस्टिक इकाई है उनके भू उपयोग परिवर्तन शुल्क में कुछ छूट दी जाएगी, जैसे कि 50% की छूट दिया जाना। ठीक है, और विकास प्राधिकरणों की जो योजना है, जो महायोजना क्षेत्र में लागू विकास शुल्क है, उसका 25% भुगतान की छूट प्रदान किया जाना, तो ये सब इसके अंतर्गत दिया गया है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के बारे में यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के 18 स्थानीय निकायों को अलग-अलग श्रेणियों में पुरस्कार मिला है, पुरस्कृत की गई है। उत्तर प्रदेश की बात की गई है यहाँ पर। केंद्रीय स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत चयनित 10 शहरों के लिए 2000 करोड़ रुपए और राज्य स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत जो 7 शहर चयनित हुए हैं उनके लिए 210 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। अब स्मार्ट सिटी मिशन जो है इसके अंतर्गत देश के प्रथम 20 शहरों में उत्तर प्रदेश के 5 शहर शामिल हैं। ठीक है, अगला तथ्य दिया गया है प्रदेश को स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत अभिनव प्रयोगों और परियोजनाओं के बेहतर क्रियान्वयन के लिए पहला स्थान मिला है देश भर में। तो कई सारी योजनाएं हैं जिनके अच्छे क्रियान्वयन के लिए उत्तर प्रदेश को पुरस्कार मिला है 2021 में भी, 22 में भी। अगला तथ्य दिया गया है कृषि क्षेत्र की विकास दर 5.1% करने का लक्ष्य रखा। प्रदेश में 20 कृषि विज्ञान केंद्रों की स्थापना की जाएगी। 2030 तक प्रदेश को पशुओं में होने वाले जो खुरपका और मुंहपका रोग होते हैं उससे मुक्त कर लिया जाएगा 2030 तक। ठीक है, अगला तथ्य दिया गया है उत्तर प्रदेश में मत्स्य उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 2020 से 2025 तक संचालित है। आगे तथ्य दिया गया है ग्राम सभा के तालाबों के मत्स्य पट्टाधारकों और मछुआरों को नाव क्रय करने के लिए निषाद राज बोर्ड सब्सिडी योजना चलाई गई है। इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है खाद्य प्रसंस्करण लघु उद्योग लगाने के लिए उत्तर प्रदेश में नीति आ चुकी है, उत्तर प्रदेश खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2017, इसको लागू किया गया है।
इसके बाद अगला तथ्य दिया गया है जो अनुसूचित जाति ऐसी के बुनकर है, इनको स्वरोजगार के लिए बढ़ाने के लिए, यानी कि खुद का रोजगार कर सके, इसके उद्देश्य के लिए योजना शुरू की गई है झलकारी बाई कोरी हथकरघा और पावर लूम विशेष घटक योजना। ये दो योजना जो है शुरू की गई हैं और इसके लिए आठ करोड़ रुपए की व्यवस्था भी प्रस्तावित की गई है। इसके बाद अगला तथ्य है उत्तर प्रदेश डाटा सेंटर नीति 2021 आई। इसके अंतर्गत क्या होगा, तीन डेटा सेंटर पार्क स्थापित किए जाएंगे और 250 मेगावाट डेटा सेंटर उद्योग विकसित किया जाएगा। इसके लिए 20,000 करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य भी रखा गया है। प्रदेश में तीन नए राज्य विश्वविद्यालय बनेंगे, मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय सहारनपुर, महाराजा सुहेल देव राज्य विश्वविद्यालय और आजमगढ़ और राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ में इनका शिलान्यास किया जा चुका है। इसके बाद अगला तथ्य है वाराणसी में संत रविदास संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना की गई। इसके लिए संत कबीर संग्रहालय की स्थापना भी यहाँ पर की जाएगी। ठीक है, वाराणसी में संत रविदास संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना और साथ ही साथ संत कबीर संग्रहालय भी यहाँ पर बनेगा। अगला तथ्य दिया गया है ये वाराणसी में ही बनने हैं रविदास के नाम पर और कबीर के नाम पर संग्रहालय। अगला तथ्य उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 के बारे में। इसके अंतर्गत प्रदेश में छः हज़ार नौ सौ इकतीस दशमलव आठ एक करोड़ रुपए का निवेश अनुमानित है। उत्तर प्रदेश में 2021 में कुल 10 करोड़ 1 लाख पर्यटक आए, जिनमें से भारतीय पर्यटकों की संख्या 10 करोड़ और विदेशी पर्यटकों की संख्या 1 लाख है। अगला तथ्य है वाराणसी में देव दीपावली, महाशिवरात्रि, बैलून फेस्टिवल, बरसाना में भव्य रंगोत्सव, इसके अलावा लखनऊ रेजिडेंसी में आज़ादी का अमृत महोत्सव पर ड्रोन और लेज़र शो का आयोजन किया गया। तो ये महोत्सव जो है पूछ लेते हैं एग्जाम में, जैसे कि चेरी फेस्टिवल कहाँ पे मनाते हैं या फिर स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल कहाँ पे मनाया गया। तो इस प्रकार से देव दीपावली, महाशिवरात्रि, बैलून फेस्टिवल यहाँ पर वाराणसी में ये किया गया। अगला तथ्य है वर्तमान में उत्तर प्रदेश में वनावरण और वृक्षावरण प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्र का नौ दशमलव दो तीन प्रतिशत है, जिसे 2030 तक 15 प्रतिशत किए जाने का लक्ष्य है। 2022 में वर्षाकाल 2022 में वृक्षारोपण के लिए 35 करोड़ पौधारोपण का लक्ष्य भी निर्धारित किया गया है। अगला तथ्य है प्रथम बार उत्तर प्रदेश सरकार की आपदा राहत योजनाओं को आम जनमानस के बीच सुगमता पहुंचाने के लिए आपदा से जो होने वाली क्षति है उसको दर्ज करने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म प्रदान किया गया है, जिसका नाम है आपदा पहरी। तो आपदा पहरी पर क्या है, ऑनलाइन एक प्लेटफॉर्म है, एक ऐप है, इसको विकसित किया गया है। इस पर आपदा से जो क्षति है उसको दर्ज कर सकते हैं। ठीक है, अगला जो अगला फैक्ट दिया गया है सेफ सिटी योजना। इसके अंतर्गत क्या है, महिलाओं को सुरक्षा के लिए लखनऊ, गौतम बुद्ध नगर, आगरा, वाराणसी, गोरखपुर, प्रयागराज में इसको लागू किया गया है और इसके लिए 523 करोड़ 34 लाख रुपए प्रस्तावित किए गए हैं। ठीक है, तो महिलाओं की सुरक्षा के लिए है सेफ सिटी योजना। क्लियर है। तो यहाँ पर हमने कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखा। अब आगे हम देखने वाले हैं उत्तर प्रदेश की अठारहवीं विधानसभा चुनाव 2022 हुए, उससे संबंधित तथ्य। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
उत्तर प्रदेश में सात चरणों में चुनाव हुए जो कि 10 फरवरी से 7 मार्च तक चले। रिजल्ट 10 मार्च 2022 को जारी किया गया था। सत्रहवीं विधानसभा के कार्यकाल की समाप्ति 14 मई 2022 को हो गई थी। उसके बाद अठारहवीं विधानसभा के चुनाव पिछले वर्ष यानी कि 2022 में किए गए थे। उत्तर प्रदेश में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या 403 है, जिसमें चौरासी एटी फोर जो है वो है अनुसूचित जाति शेड्यूल्ड कास्ट के लिए और दो है अनुसूचित जनजाति के लिए, एसटी के लिए, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए सीटें आरक्षित हैं, ये रिजर्व्ड सीटें हैं, ठीक है। तो 84 एससी के लिए, दो एसटी के लिए और टोटल जो निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या है वो 403 है। भारतीय जनता पार्टी ने 41.29 परसेंट मत हासिल किए, 403 सीटों में से 255 सीटों पर जीत दर्ज की। साहिबाबाद निर्वाचन क्षेत्र उत्तर प्रदेश में है, यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार सुनील कुमार शर्मा ने इतने ज़्यादा मतों से दो लाख चौदह हज़ार आठ सौ पैंतीस मतों से सबसे अधिक अंतर से सीट जीती, ठीक है। अगला तथ्य दिया गया है, नोएडा से भाजपा विधायक पंकज सिंह ने सीट बरकरार रखी, तो पहले भी यहाँ से चुने गए थे, 2017 में भी जीत थी और जीत का अंतर एक दशमलव जीरो चार लाख से बढ़कर इस बार कितना हो गया, वन पॉइंट एट वन लाख हो गया, ठीक है। ये हासिल करने में ये सफल रहे। सबसे कम अंतर के साथ कौन जीता? अशोक कुमार राणा धामपुर सीट से थे, 203 मतों से इन्होंने जीत दर्ज की, यानी कि अंतर यानी कि जो इनके विपक्ष में खड़ा हुआ था, जो इनकी बराबरी तक आया और 203 मतों से 203 मत इनके पास ज़्यादा आ गए तो ये जीत गए, तो ये सबसे कम अंतर और ये यहाँ पर ज़्यादा अंतर वाले हैं। अगला तथ्य दिया गया है, हरचंदपुर यानी कि रायबरेली से राहुल राजपूत 25 वर्ष सपा और सैदपुर गाजीपुर से अंकित भारती 25 वर्ष सपा, ये अठारहवीं विधानसभा के सबसे युवा विधायक है, सबसे कम उम्र वाले, जिन्होंने काफ़ी कम उम्र में ये जो विधायक बन गए, ये अभी इस साल के बताए गए हैं। सबसे बुजुर्ग विधायक कौन है? निजामाबाद से सपा विधायक आलम बदी, ये छियासी साल के हैं। 25 मार्च 2022 को लखनऊ के कान्हा अटल बिहारी वाजपेयी इंटरनेशनल स्टेडियम में बावन मंत्रियों ने, जिसमें 18 कैबिनेट, 14 स्वतंत्र प्रभार के राज्य मंत्री और 20 राज्य मंत्री, इन्होंने शपथ ली। इस बार पाँच महिला मंत्री भी बनाई गई थी। उत्तर प्रदेश में अपना पाँच वर्ष का कार्यकाल पूरा करने के पश्चात दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ ग्रहण करने वाले योगी आदित्यनाथ राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना, महाराजपुर, कानपुर। इसके बाद योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। गोरखपुर सदर इनकी जो है विधानसभा सीट। केशव प्रसाद मौर्य उप मुख्यमंत्री हैं सिराथू कौशाम्बी। ब्रजेश पाठक उप मुख्यमंत्री हैं लखनऊ कैंट से। अखिलेश यादव नेता विपक्ष हैं करहल मैनपुरी। सरकार बनाने के लिए आवश्यक सीट 202 चाहिए थी। कुल महिला विधायकों की संख्या सैंतालीस है पूरी अभी इस बार में, ठीक है, पूरी टोटल सीट में। उत्तर प्रदेश अठारहवीं विधानसभा चुनाव 2022 में कुल साठ दशमलव छः प्रतिशत मत मतदान हुआ था, मतलब मतदान का अगर प्रतिशत देखें तो 60.6 परसेंट मतदान हुआ 2022 में। अमरोहा में सबसे ज़्यादा मतदान हुआ 72.28 परसेंट और बलरामपुर में सबसे कम मतदान हुआ 48.90 परसेंट और ओवरऑल 60.6 परसेंट हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखा। अब यहाँ पर ये रिजल्ट का ये बताया गया है कि भारतीय देखो सारी पार्टी के बारे में बताया गया है, अपना दल को बारह मिले, ठीक है, और भूषण समाज पार्टी को एक सीट मिली। भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा 255 यहाँ पर सीटें मिली, टोटल 403 थी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सबसे ज़्यादा ये समाजवादी पार्टी की ही दिख रही हैं, 111 सीटें दिख रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब बताया गया। फिर उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री हैं 2022 के, इनके बारे में जानेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। और study for civil services के अगर किसी भी पेड ग्रुप से आप जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिए गए हैं, उन पर कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। Thank you so much.